आज हम इस पिलर पे ऐसा डिजाइन निकालने वाले हैं ना, अगर आप लोग सुबह देखिएगा ना तो देखते देखते शाम हो जाएगा, रात भी हो जाएगा, इतना खुशी मिलेगा आपको। तो आइए इस वीडियो में हम जानकारी देते हैं किस तरह ये रेसा डिजाइन निकालें और कितना अच्छा लग रहा है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kalakaar Rajeev Ranjan और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Kalakaar Jhakash.
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। <laughs>
दोस्तों इसी घर में हम आज रेसा डिजाइन निकालने वाले हैं। इसी पिलर पे चौकुट पिलर है और गोल वाला पिलर है, देख सकते हैं आप। इसी घर सब में हमने दो घर पेंट करवाए हैं, पेंट का वीडियो हम डाल चुके हैं और बचा हुआ डालने के लिए। तो दोस्तों यही घर सब है और ये एक ये घर है जो गोल वाला पिलर और चौकुट वाला पिलर है। तो इसी में हम निकालने वाला है रेसा डिजाइन लकड़ियों का। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं मटेरियल के बारे में, इसमें कौन सा मटेरियल यूज किया जाता है रेसा लकड़ी जैसा कलर जो है रेसा डिजाइन निकालने में। तो सबसे पहले आइए देख लेते हैं। तो ये रहा एनेमल पेंट में एकोलाइट जो है ग्लॉस में एनेमल पेंट है। हमने आधा लीटर जो है दो डिब्बा मंगाए हैं, जैसा आप देख सकते हैं M I D B F G. जी हाँ दोस्तों, जिसे हम मेड बॉक्स कलर बोलते हैं या मेड बॉक्स भी आप बोल सकते हैं। तो हमने एक लीटर आधा आधा लीटर में मंगाए हैं। और ये रहा ब्राउन, जी हाँ दोस्तों, आधा लीटर हम ब्राउन मंगाए हैं, जो जिसको हम डार्क ब्राउन कलर भी बोलते हैं। तो चलिए, ये तो बरस का एक इंच बरस का काम नहीं है। और इसके साथ तारपीन तेल, एक नंबर वाला जो तारपीन तेल होगा शुद्ध, वो आप यूज कीजिएगा। और ये रहा तीन इंच का ब्रश और ये रहा सूती कपड़ा, ये इससे इतना मटेरियल लगता है ये सब में। तो चलिए हम पहले आधा लीटर जो है ना खोल के एक बार लगा के देखते हैं। तो आप कलर भी देख सकते हैं, जो मेड बॉक्स कलर जो है कैसा होता है, तो आप ये देख सकते हैं। सेम इसी तरह जो है येलो टाइप पे जो है इसका कलर आता है। तो इसमें दवा खोलते ही आप अच्छी तरह से इसको मिला लीजिए, क्योंकि इसमें अंदर जो है नीचे बैठ जाता है पेस्ट सब और ये सिर्फ तेल ऊपर रहता है। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आप यूज करना शुरू कीजिए। दोस्तों हम एक कोड में ही करने वाले हैं, अगर आप सिंगल कोड लगा लेते हैं इसका तो कोई ज़रूरत नहीं है डबल लगाने का। मोटा अगर लगाते हैं तब, अगर थोड़ा अगर पतला पेंट लगाते हैं तो आप इस पे डबल कोट आपको यूज करना पड़ेगा। तो फ़िलहाल हम जो है सिंगल ही कोट पर लाने वाले हैं, क्योंकि आधा लीटर में जो है ना मुश्किल से हम पचास एम एल जो है इसमें तारपीन तेल मिक्स किए, वो भी शुद्ध तारपीन तेल। अगर आपको दूसरा अगर तारपीन तेल रहेगा दो नंबर का तो आपको जो है ना उखड़ भी सकता है वो पेंट। तो आप ध्यान रखें जो जो भी आप यूज कर रहे हैं तो एक नंबर वाला सही मटेरियल आप यूज कीजिएगा। तो चलिए तीन इंच का ब्रश से हम लगाना अब स्टार्ट करते हैं। तो मेरा माल तो क्लियर हो गया, अच्छा बन गया है, ज़्यादा तेल भी नहीं है और ज़्यादा पेस्ट भी नहीं है। तो सेम इसी तरह आप यूज कर सकते हैं रेसा डिजाइन बनाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप तो जान ही लिए हैं, जो पिलर में जहाँ रेसा कटिंग करना है, डिजाइन निकालना है, उस पर दो कोड वाल पुट्टी या तीन कोड और उसके बाद एक कोट प्राइमर, और प्राइमर के बाद आप जो है ना एक बार हल्का हल्का घिसाई भी कर लीजिए रेक माल लगा के, और उसके बाद जो है ना ये पेंट आप यूज कीजिए। तो ये पेंट यूज करने से पहले आप ध्यान रखिए कि धूल मिट्टी जो है ना उड़ता हुआ नहीं होना चाहिए, नहीं तो इस पर चिपक सकता है, पाँच छः घंटे लग जाता है इसको सूखने में। तो इसी तरह हमने सिंगल डबल जो है ना चलिए करके इसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो अभी सिंगल ही लगा रहे हैं दोस्तों, तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, आगे प्रोसेस और दिखाना है। तो चलिए, तो उसके बाद जो है ना आप थोड़ा सा तारपीन तेल लीजिए, एक डब्बा में शुद्ध तारपीन तेल जो होता है वही आप यूज कीजिएगा। और एक सूती कपड़े से जो है ना हल्का हल्का इस पे जो है ना पोछा लगा दीजिए, ताकि ऊपर से नीचे अगर हम रेसा डिजाइन निकाले तो हाथ मेरा छलता रहे और स्लिप ज़्यादा करे। अच्छा डिजाइन निकलने के लिए हम थोड़ा सा ऊपर ऊपर तारपीन तेल मिक्स कर रहे हैं। आप नहीं भी दे सकते हैं, ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है। आपका हाथ के सफाई लाने के लिए जो है ना आप ये यूज कर सकते हैं। अगर पहली बार यूज कर रहे हैं तो इस तरह आप दे सकते हैं। अगर आप टैलेंट है करने में तो कोई दिक्कत नहीं, आप ऊपर से भी कर सकते हैं। तो चलिए आधा लीटर से हम खोल लेते हैं और उसमें जो है ना तारपीन तेल मिक्स करके उसके बाद आप करना शुरू करते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिए ज़्यादा मोटा पेंट नहीं बने, ज़्यादा मोटा पेंट जो है ना हाथ से स्लोप स्लोपिंग जो है ना ऊपर से नीचे नहीं होता है। आप थोड़ा सा पतला इसको रखिएगा ना तो सही रहेगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगा। तो आप हो सकता है तो ऊपर मास्टर टेप जो है ना, मास्किंग टेप जो कपड़े वाले होते हैं छत के साइड में लगा सकते हैं। मेरे पास अभी नहीं है तो बाद में हम टचिंग कर देंगे वाइट पेंट से और इधर उधर लग जाता है। तो आप मास्किंग टेप जो है ऊपर नीचे कहीं चिपका सकते हैं। तो इसी तरह जो है ना ऊपर से नीचे जो है रेसा डिजाइन निकाला जाता है। तो एक बात ये ध्यान रखिए, जो अगर ऊपर से नीचे तक आप यूज कर रहे हैं तो सेम इसी तरह कीजिए, बीच में कहीं आपको रुकना नहीं है, ऊपर से नीचे तक इसी तरह करना होगा।
तो दोस्तों हमने दोनों घर का जो है वीडियो हम रिकॉर्ड करके रखे हुए थे, आप देख सकते हैं। इसी तरह जो हमने दोनों घर का जो है काम किया था और इसी तरह हम रेशा डिजाइन निकाले हुए थे। दोस्तों आजकल काफ़ी अच्छा अच्छा जो है लुक सब आ रहा है, बहुत ही बढ़िया बढ़िया डिजाइन सब लोग पसंद कर रहे हैं। तो इसी तरह जो है आप निकाल सकते हैं, ये काफ़ी जो है ना अच्छा लगता है रेशा डिजाइन देखने में। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, अगर बाहरी दीवार में आप कहीं भी बड़े पिलर पे कर रहे हैं तो आपको ऊपर से नीचे तक एक ही बार में लाना होगा, नहीं तो अगर बीच में आप रोकते हैं तो हो सकता है आपको जोड़ का निशान आ जाएगा, फिर देखने में ख़राब लगेगा। तो आप फॉर्मेर जो है आप बोल सकते हैं या सनमेरका, इसी तरह लकड़ियों जैसा डिजाइन आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिए। और इसी तरह वीडियो देखने के लिए फेसबुक पेज Kalakaar Jhakash 94 पर जो है ना आप ज़रूर देखिए। दोस्तों जैसा तर आप देख सकते हैं कितना मस्त लग रहा है। अगर आप इसी घर में कौन सा हम कलर यूज किए हैं, कहाँ कहाँ कौन सा पेंट यूज किया, अगर आप लोग नहीं देखें वीडियो तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं, अच्छा जानकारी ले सकते हैं। कितना मस्त मलंग लग रहा है दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखने के लिए और भी मैं बारी बारी से लेके आ रहा हूँ। देखिए कितना मस्त लग रहा है। तो दोस्तों वीडियो में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका जो है ना कुछ फ़ोटो क्लिक किए हैं तो वो भी आपको हम दिखाते हैं। तो और यहाँ से शुरू होता है फ़ोटो क्लिक। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों <laughs> कितना अच्छा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर बनता है दोस्तों। और इसी तरह देखने के लिए फेसबुक पेज Kalakaar Jhakash पे ज़रूर आइए और इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों इसी तरह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे, जय हिंद, वंदे मातरम।